Hello everyone, last video में हमने माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में बताया था कि simply mitochondria is known as power house of the cell because in F one particle ATP formation occurs. ये रिएक्शन बताई थी कि यहाँ पे energy energy ADP inorganic phosphate combined होते हैं and then they form ATP, और ये एटीपी एफ वन पार्टिकल में स्टोर हो जाते हैं। और जब हमें फिर से एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है तो ये F A T P again breakup होते हैं, A D P inorganic phosphate और एनर्जी लिबरेट होती है। और ये एनर्जी डिफरेंट जो वाइटल एक्टिविटीज़ होती हैं हमारी, जैसे, अ, मूवमेंट है, लो-, अ, लोकोमोशन है, अ, डिफरेंट रेस्पिरेशन है, ये डिफरेंट जो एक्टिविटीज़ हम करने में जिसमें एनर्जी लगती है उन सारे में ये प्रोसेस, अ, ये एनर्जी जो है वो यूज़ होती है, ठीक है। और एक चीज़ और, यहाँ पे, अ, डी-, अ, माइटोकॉन्ड्रिया में it has its own DNA, तो इसलिए इसको हम सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेल्स भी कहते हैं, क्योंकि इसमें जो है, अ, अपना डीएनए प्रेजेंट होता है। तो सेल्फ डीएनए होने की वजह से इसको सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेल भी कहते हैं। कभी-कभी अलग से पूछ लेते हैं कि, अ, name two semi autonomous organelles, तो एक की माइटोकॉन्ड्रिया है, एक नेक्स्ट क्लोरोप्लास्ट है, वो भी आगे आपको डिस्कस बताएंगे, ठीक है। तो this is all about mitochondria. थोड़ा सा पॉइंट्स रह गए थे। नेक्स्ट अब हम न्यूक्लियस के बारे में बात करेंगे। Nucleus, uh, mainly it is discovered by Robert Brown. इसे हम control room of the cell, control room of the cell या इसे हम, अ, brain of the cell cell कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि न्यूक्लियस ही जितनी भी सेल में जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं सारी एक्टिविटीज़ को ये कंट्रोल करता है। It is discovered by Robert Brown. Cell की डिस्कवरी रॉबर्ट हुक ने की थी, न्यूक्लियस की डिस्कवरी रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। Okay, next come to struck-, nucleus present कहाँ होंगे? सिंपल, अ, जो सेल्स होती हैं दोनों प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक सेल दोनों में प्रेजेंट होते हैं। प्रोकैरियोटिक सेल में ये वेल डेवलप होते हैं और eukaryotic cell, अ, सॉरी यूकैरियोटिक सेल में ये वेल डेवलप होते हैं और प्रोकैरियोटिक सेल में ये वेल डेवलप नहीं होते हैं। ओके, स्ट्रक्चर में अगर हम बात करें तो न्यूक्लियस में मेनली फोर स्ट्रक-, फोर स्ट्रक्चर्स होते हैं जो मिलके न्यूक्लियस बनाते हैं। जैसे सपोज आउटर जो बाउंड्री है, जैसे हमने सेल के चारों तरफ एक बाउंड्री होती है, जैसे अगर सपोज ये सेल है, ठीक है, तो सेल के चारों तरफ एक बाउंड्री होती है, इसको हम सेल मेम्ब्रेन कहते हैं। इसी तरीके से न्यूक्लियस के चारों तरफ एक बाउंड्री होती है, इस बाउंड्री को हम न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहते हैं।
ठीक है, जो जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है ये डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होता है। इसके एक्सप्लेनेशन में अगर लॉन्ग में आता है तो आप यही लिखोगे, यही हेडिंग डाल के एक्सप्लेन कर दोगे। तो nuclear membrane double membrane structure होता है, इस तरीके से डबल मेम्ब्रेन्स होती हैं और ये मेम्ब्रेन कंटिन्यूअस ना होके बीच डिसकंटिन्यूअस होती है, यानी बीच बीच में इसमें पोर्स प्रेजेंट होते हैं इस तरीके से। ये इस तरीके से डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होता है न्यूक्लियस। ये आपका है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। ओके, तो ये आउटर लेयर है, डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर है, ये जो बीच बीच में पोर्स प्रेजेंट रहते हैं इसको हम कहते हैं न्यूक्लियर पोर। न्यूक्लियर पोर से ही ये जो सेल का, जैसे सपोज अगर ये सेल है तो सेल यहाँ पर जो लिक्विड फिल्ड होता है इसको हम साइटोप्लाज्म कहते हैं, and liquid which is filled inside the nucleus इसको हम न्यूक्लियोप्लाज्म कहते हैं। तो साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म यानी न्यूक्लियस के अंदर और बाहर जो कोऑर्डिनेशन होता है या हम कह सकते हैं जो कम्युनिकेशन होता है, ये कम्युनिकेशन न्यूक्लियर पोर्स के थ्रू होता है, यानी जो भी एक्सचेंज होगा मटेरियल का इन्हीं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन्स के थ्रू होता है। ओके, तो ये न्यूक्लियर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है जो कि कंटिन्यूअस नहीं होती है, इसमें पोर्स प्रेजेंट होते हैं, स्पेस प्रेजेंट होते हैं, जिसके थ्रू साइटोप्लाज्म न्यूक्लियोप्लाज्म से कनेक्शन बनाया रहता है, या कह सकते हैं कि इसके कांटेक्ट में रहता है, कम्युनिकेट करता है इसलिए। नेक्स्ट न्यूक्लियोप्लाज्म, अभी बताया कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर लिक्विड फील्ड होता है which is known as nucleoplasm. Okay, third structure is nucleolus. इस तरीके से राउंड स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, इसको हम न्यूक्लियोलस कहते हैं। Nucleolus is also known as ribosomal factory of the cell. ठीक है, तो न्यूक्लियोलस जो प्रेजेंट होता है इसको ribosome factory of the cell कहते हैं, क्योंकि राइबोसोम राइबोसोम का जो फॉर्मेशन होता है आ, उसका फॉर्मेशन यहाँ न्यूक्लियस में होता है। राइबोसोम भी इंपॉर्टेंट सेल ऑर्गेनेल है, मेनली प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करता है, इसके बारे में हम अभी आगे पढ़ेंगे। तो मेनली ये राइबोसोम होते हैं, सॉरी ये इसको ribosome factory of the cell कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है क्रोमेटिन फाइबर। इस तरीके से थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है विद इन न्यूक्लियस, इसको हम कहते हैं क्रोमेटिन फाइबर।
ओके, ये स्ट्रक्चर बाद में कंडेंस होकर डीएनए का फॉर्मेशन करता है, which contain genetic information. Genetic information मतलब पेरेंट से जो इंफॉर्मेशन नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफ़र होती है, these information mainly carried out by the chromatin fiber. Means it help in transmission of genetic information from one generation to next generation. ठीक है, इट कंटेन्स, इसी में जीन्स प्रेजेंट होते हैं, जीन्स को ही बेस, जीन प्रेजेंट होते हैं, ये जीन ही इनको हम यूनिट ऑफ हेरिडिटी कहते हैं। यूनिट ऑफ हेरिडिटी यानी यही जो होते हैं जो कैरेक्टर्स को हेरिडिटी, हम्म, यही जो होते हैं ये कैरेक्टर्स को एक जनरेशन से नेक्स्ट जनरेशन में लेकर जाते हैं। ठीक है, तो ये सिंपल स्ट्रक्चर है न्यूक्लियस का। It contains nuclear membrane which is double, double layered and it is not continuous, contains pores which is, which is known as nuclear pore. These pores helps in communication or transmission of, uh, different substances from in and out of the nucleus. और, uh, या ये भी कह सकते हैं कि कांटेक्ट मेंटेन रखता है between cytoplasm and nucleoplasm. Okay, Ne-, next is, uh, the liquid which is filled inside the nuclear membrane is known as nucleoplasm and his nucleus structure present होता है which is known as ribosomal factory of the cell. Ribosomal, it help in formation of ribosome, and in the side nucleoplasm there is a thread like structure is present which is known as chromatin fibers या chromatin thread भी लिखा होता है बुक्स में, तो chromatin fibers या chromatin thread कहते हैं। It help in transmission of genetic information from one generation to next generation. It is all about the structure of nucleus. Function में इन्हीं स्ट्रक्चर्स के बारे में हम पढ़ेंगे। तो इसे फंक्शन में वही आपको लिखना है जो ये काम करता है। तो काम क्या करेगा, पहला हमने बताया कि it is control room of the cell या ब्रेन ऑफ द सेल। तो अभी बताया क्यों कहते हैं, because it controls all the activity occurs in inside the cell. Nucleus ही सारी एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करता है। ठीक है, तो इसलिए इसको कंट्रोल रूम या ब्रेन ऑफ द सेल कहते हैं। सेकेंड उन्होंने बताया it help in transmission of genetic information from one generation to next generation, जिसमें उन्होंने बताया कि न्यूक्लियस का जो क्रोमेटिन फाइबर वाला पार्ट है वो ये काम फंक्शन परफॉर्म करता है, which help in transmission of genetic information from one generation to next generation. It is all about nucleus. Next video में हम नेक्स्ट ऑर्गेनल के बारे में डिस्कस करेंगे। Okay, thank you.